हेलो गाइस, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Titan से भी एक अच्छा स्टॉक है जो गिरते हुए मार्केट में इससे भी अच्छा परफॉर्म करके दिखा रहा है। हम मानते हैं कि दोस्तों Titan एक बहुत अच्छी कंपनी है, लेकिन हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए कि इससे भी अच्छी अच्छी कंपनी है। तो हमें ये ढूंढना चाहिए दोस्तों गिरते हुए मार्केट में कि सबसे अच्छी कंपनी कौन है, मतलब कि दोस्तों बेस्ट। अगर आपने ढूंढ लिया बेस्ट वन, देखिए स्टॉक मार्केट में स्टॉक तो बहुत है, दस बीस पचास बहुत है, लेकिन हमारे लिए सूटेबल कौन सा है जो आपको अच्छा से अच्छा प्रॉफिट दे सकता है। तो दोस्तों आज जो मैंने स्टॉक ढूंढा है वो Titan से अच्छा परफॉर्म कर रहा है, वो भी गिरते हुए मार्केट में। हमें पता है दोस्तों Titan एक रुपया या दो रुपया का शेयर हुआ करता था, तब दोस्तों राकेश झुनझुनवाला ने खरीदा और दो हज़ार रुपये के भाव में उन्होंने बेचा। तो दोस्तों इन टू थाउजेंड रुपीज़ के आसपास उन्होंने बेचा। तो आप सोच सकते हो बहुत अच्छा वेल्थ क्रिएट किया है दोस्तों with the help of Titan, ठीक है। Titan एक बहुत अच्छी कंपनी मानी जाती है, ठीक है। तो आज मैं दोस्तों जो स्टॉक का बारे में डिस्कस करने जा रहा हूँ वो भी दोस्तों ज्वेलरी में ही डील करता है, गोल्ड में ही डील करता है, क्योंकि मैं उसी सेक्टर में बताऊँगा, ठीक है। अगर दोस्तों ऑयल सेक्टर है तो ऑयल का स्टॉक ही मैं बताऊंगा, अगर स्टील का है तो दोस्तों टाटा स्टील है तो जेएसडब्ल्यू स्टील है तो मैं बताऊंगा आप लोगों को टाटा स्टील अच्छा है या जेएसडब्ल्यू स्टील। उसी तरह यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों Titan से भी अच्छी कंपनी कौन हो सकता है, वो भी गोल्ड में। तो सबसे पहले हम रिटर्न की बात कर लेते हैं। रिटर्न में सबसे अच्छा परफॉर्म कौन कर रहा है, ठीक है, ये है Titan. Titan का यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों स्टॉक काफ़ी भारी मात्रा में गिर चुका है। ये रेंज में जाने वाला स्टॉक बहुत ज़्यादा गिर चुका है। इसका दोस्तों यहाँ देख सकते हैं फिफ्टी टू वीक हाई, ठीक है, वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड मतलब वन थाउजेंड फोर हंड्रेड का था, ठीक है, और गिर के दोस्तों कहाँ तक आ गया था, सेवन ट्वेंटी रुपीज़ के आसपास आ चुका था, ठीक है। अब ये जो मैं आपको स्टॉक बताने वाला हूँ दोस्तों, ये स्टॉक का प्राइस यहाँ पर देख सकते हैं, केवल दोस्तों जो फिफ्टी टू वीक हाई था वो सेवन एटी रुपीज़ के आसपास था, एट हंड्रेड भी नहीं था। और जो इसका 52 वीक लो है दोस्तों वो 500 के आसपास है। तो ये स्टॉक बहुत ज़्यादा नहीं गिरा। अब बात कर लेते हैं हम रिटर्न के मामले में, ठीक है। तो रिटर्न में देख सकते हैं दोस्तों ये Titan ने यहाँ पर एक मिनट, ये Titan यहाँ पर देख लीजिए एक साल के अंदर 21% का नेगेटिव रिटर्न देता है और वन मंथ के अंदर 30% का रिटर्न, नेगेटिव रिटर्न देता है, ठीक है। और ये जो है दोस्तों राजेश एक्सपोर्ट लिमिटेड जो है एट परसेंट का रिटर्न दिया है एक साल के अंदर, और एक महीने के अंदर इसने जो है छः परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दिया है। तो ये जो दोनों है सिंगल डिजिट में है, सिंगल डिजिट में है, ठीक है, नेगेटिव रिटर्न है सिंगल डिजिट में। लेकिन अगर हम बात कर लेते हैं Titan की तो ये डबल डिजिट में है, ठीक है, ये डबल डिजिट में आपको यहाँ पर दिखाया जा रहा है, ठीक है। तो अगर हम परफॉर्मेंस के मामले में देखते हैं तो ये कंपनी अच्छा परफॉर्म किया है Titan से भी। तो हम चेक करेंगे कि लास्ट वर्किंग डे में कौन सा स्टॉक कैसा परफॉर्म किया था, ठीक है। राजेश एक्सपोर्ट लिमिटेड ने यहाँ पर देख सकते हैं ट्वेल्व परसेंट का अपर सर्किट था दोस्तों, सेवेंटी रुपीज़ का इसमें जो है अपर सर्किट देखा गया था, ठीक है। और अगर स्टॉक देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा नहीं गिरा हुआ। स्टॉक में अगर हम देखते हैं तो फिफ्टी टू वीक हाई, एक मिनट, फिफ्टी टू वीक हाई दोस्तों केवल इसका जो है सेवन टू एट हंड्रेड के रेंज में था, ठीक है। और वो भी दोस्तों ये सिक्स थर्टी टू रुपीज़ के आसपास चल रहा, मतलब कि इसमें ज़्यादा गिरावट नहीं हुई है। अगर गिरावट हुई भी है तो दोस्तों ये अपने फिफ्टी टू वीक हाई के आसपास ही है, ठीक है, ये रिकवर हो जाएगा, ठीक है। तो ये स्टॉक का परफॉर्मेंस है। अब हम देख लेते हैं Titan के बारे में। तो ये रहा Titan आप लोगों के पास दोस्तों, देख सकते हैं Titan में सेवन परसेंट का नेगेटिव रिटर्न है और उसमें दोस्तों ट्वेल्व परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है, पॉजिटिव रिटर्न है और यहाँ पर नेगेटिव रिटर्न दिया जा रहा है। चलिए कोई बात नहीं, कभी-कभी हो जाता है अप डाउन, ठीक है। उसके बाद देख लेते हैं दोस्तों इसका जो 52 वीक हाई है 1400 है, 89, मतलब कि दोस्तों यहाँ देख सकते हैं 1390 रुपीज़ के आसपास है, ठीक है, ओनली 90 रुपीज़ के आसपास है, यहाँ पर देख लीजिए। और दोस्तों मान लेते हैं कि 1400 से ये जो अभी स्टॉक का जो प्राइस चल रहा है दोस्तों eight hundred, eight hundred, eight fifty के आसपास चल रहा है। तो मुझे लगता है दोस्तों ये 40% पीछे है, 40% अपने 52 वीक हाई से पीछे है, ठीक है। ये क्यों होता है दोस्तों? कभी-कभी क्या होता है किसी कंपनी का सेल्स डिक्रीज हो जाता है और सेल्स डिक्रीज होने के बाद दोस्तों ऑपरेटिंग जो प्रॉफिट होता है वो ऑटोमेटिक डाउन आ जाता है, इसलिए कंपनी को लॉस देखा जाता है। अब देख लेते हैं कंपनी का मैनेजमेंट कैसा है दोनों का, ठीक है। तो अभी हम देखेंगे, यहाँ पर देख लीजिए Titan के बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले Titan का देख लेते हैं, ठीक है। मैनेजमेंट इफिशियंसी, कंपनी का मैनेजमेंट कैसा है, ठीक है, हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर हम ए वन बाई वन सब कुछ चेक करेंगे, ठीक है। तो रिटर्न ऑन इक्विटी सब कुछ ठीक है, रिटर्न ऑन असेट ये भी ठीक है। यहाँ देख सकते हैं return on capital, fix asset, मतलब यहाँ जो भी है दोस्तों Titan में हर एक चीज़ आपको अच्छा से अच्छा दिखा जा रहा है। प्रॉफिट में, ग्रोथ में, ऑपरेट यहाँ देख सकते हो ऑपरेटिंग प्रॉफिट में, नेट प्रॉफिट मार्जिन में सब कुछ सही है। मतलब दोस्तों Titan प्रॉफिट के मामले में अभी कंपनी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, छोटा मोटा भी इशू नहीं है, क्योंकि कंपनी का प्राइस ऑलरेडी सब कुछ गिर चुका। हाँ, अगर हम दोस्तों इसका प्राइस देखते हैं, ठीक है, राजेश एक्सपोर्ट के बारे में अगर हम देखते हैं तो इस कंपनी में मैनेजमेंट इफिशिएंसी में एक ही चीज़ प्रॉब्लम है, वो है दोस्तों return on capital. Return on capital को अगर हम छोड़ देते हैं तो इसमें भी सब कुछ ठीक है, सब कुछ ठीक है, देख सकते हैं सब कुछ आपको यहाँ पर आपको ठीक दिखा जा रहा है। रिटर्न ऑन इक्विटी सही है, return on asset, return on capital negative है, फिक्स फिक्स असेट पे देख लीजिए सही है। उसके बाद एक मिनट, उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए ऑपरेटिंग प्रॉफिट सही है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, ये ग्रॉस प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट मार्जिन सब कुछ सही है, ठीक है। तो कंपनी में वैसे भी देख लीजिए हमें ये चेक करना है कि बेस्ट वन कौन सा है। Titan भी अच्छे Price पे आपको मिल रहा है, हालाँकि दोस्तों Titan बहुत ज़्यादा गिर चुका है, ठीक है। हालाँकि Titan यहाँ से मान लीजिए कि यहाँ तक गिर चुका है, लेकिन जो ये स्टॉक है दोस्तों ये थोड़ा बहुत गिरा, ज़्यादा नहीं गिरा, ठीक है। ये इतना से गिरा है और ये इतना से गिरा है। तो आपको डिसाइड करना है कि दोनों में से कौन सी कंपनी ज़्यादा अट्रैक्टिव है और मार्केट सही होते ही, अब देखिए बहुत लोग ऐसे हैं जो ज्वेलरी अभी आ, कुछ भी परचेस नहीं कर रहे हैं, तो उससे क्या होगा दोस्तों कंपनी का मार्जिन डिक्रीज़ हो जाएगा, क्योंकि सेल्स नहीं हो रहा, ठीक है। जो अभी लोग हैं, जो जनता कर्फ्यू लगाया जा रहा है उसकी वजह से लोग बाहर नहीं जा रहे हैं, तो जब तक बाहर नहीं जाएंगे तो शो ऑफ नहीं हो पाएगा, शो ऑफ नहीं करेंगे तो फिर नहीं खरीद पाएंगे जितने भी ज्वेलरी हैं, तो इसका प्राइस अभी गिरेगा। लेकिन हाँ, जैसे ही सब कुछ ठीक हो जाएगा ऑटोमेटिक सबका प्राइस जो है ऊपर आना स्टार्ट होगा। तो Titan जैसे कंपनी को हमें थोड़ा ध्यान देना चाहिए। उसके बाद ये जो मैंने आपको बताया राजेश एक्सपोर्ट जैसे कंपनी, आप देख लीजिए।
ये भी आपको सस्ते से सस्ते वैल्यूएशन पे मिल रहा है, ठीक है, ये भी आपको अच्छे वैल्यूएशन पे मिला। तो इसमें क्या है कि आप ज़्यादा क्वांटिटी खरीद सकते हो। और क्वालिटी की बात है तो दोस्तों कंपनी में क्वालिटी भी है, ऐसा बात नहीं है कि कंपनी में क्वालिटी नहीं है। और ये भी दोस्तों Titan की तरह ही दो तीन रुपये में मिलने वाला स्टॉक था, आज से देख सकते हैं 2001 के आसपास, क्योंकि दोस्तों Titan को राकेश झुनझुनवाला ने कितना दिन रखा था दोस्तों, 19 ईयर्स उन्होंने रखा था, 19 ईयर्स रखा था। तो दोस्तों अगर 19 ईयर्स के हिसाब से देखेंगे 2001 के बाद, ठीक है, टू, 2001 के बाद, तो यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों इस जगह पर ये स्टॉक का प्राइस था केवल थ्री रुपीज़ के आसपास दोस्तों, दो या तीन रुपये के आसपास मिला करता था यह स्टॉक, ठीक है। तो ये स्टॉक भी दोस्तों Titan की तरह ही मल्टी बैगर है, ठीक है, लेकिन हाँ इस कंपनी पर थोड़ी बहुत कर्ज है और कुछ भी दिक्कत नहीं है दोस्तों, कंपनी थोड़ी बहुत कर्ज है और यही एक प्रॉब्लम मुझे नेगेटिविटी देखी, लेकिन बाकी सब कंपनी में ठीक था। जैसे Titan मल्टी बैगर था, यहाँ पर देख लीजिए ये भी अच्छा खासा मल्टी बैगर था, ये भी दो या तीन रुपये के भाव में मिलने वाला स्टॉक था और आज के डेट में भी अच्छा से अच्छा परफॉर्म कर रहा है, इसने भी अच्छा से अच्छा रिटर्न दिया है दोस्तों लोगों को। तो ऐसे स्टॉक के ऊपर हमें थोड़ा फोकस करना चाहिए कि दोस्तों जब मार्केट बाउंस बैक मारेगा तो कौन सा ऐसा स्टॉक है जो अच्छे से अच्छे रिटर्न दे सकता है, हमें ये भी चेक करना चाहिए। अगर H D F C A M C बहुत अच्छा रिटर्न दे सकता है, लेकिन उनसे भी अच्छे अच्छे जैसे बजाज फाइनेंस, बजाज फिनसर्व, उनसे भी अच्छे स्टॉक है जो अच्छे अच्छे रिटर्न दे सकता है, लेकिन तो हमें ढूंढना कौन सा है, बेस्ट वन हमें ढूंढना है, ठीक है। तो अगर ये वीडियो आपको लगा कि हाँ थोड़ा बहुत नॉलेजेबल पर्पज़ के था तो दोस्तों वीडियो लाइक करके इंक्रीज़ कीजिएगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि सबसे हाई रिटर्न देने वाला स्टॉक कौन सा था शेयर मार्केट में, और उसमें अभी मार्केट गिरने के बावजूद उसमें गिरावट नहीं हुआ है, क्योंकि देखिए सारे स्टॉक में लगभग मुझे लगता है कि ज़्यादा से ज़्यादा गिरावट हो चुका है, तो उस स्टॉक के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो मिलते हैं आने वाले नेक्स्ट वीडियो में।